हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गैंग्स और आपको तो पता ही है कि आईपीएल का त्यौहार जल्द ही शुरू होने जा रहा है, परसों से यानी कि 26 मार्च से। और पहले ही मैच में हमको दिखेंगे आईपीएल 2021 के दो finalist team Chennai Super Kings और कोलकाता नाइट राइडर्स। और इसी मैच से लेकर हम आए हैं आज का IndiNews Fantasy XI लेकर। और दोस्तों शुरुआत करते हैं इन दो बेहतरीन चैंपियंस टीमों से कि कौन से खिलाड़ी हो सकते हैं आपके फैंटेसी 11 में। तो अगर हम बात करते हैं बल्लेबाजों के बारे में यहाँ पे, तो यहाँ पे केवल हमने तीन खिलाड़ियों का नाम रखा है। नाम रखा है Shreyas Iyer का, ऋतुराज गायकवाड़ और रॉबिन उथप्पा का नाम। तो वहीं पे विकेट कीपर में केवल एक ही नाम हो सकते हैं, लेकिन वो नाम फिलहाल के लिए मिसिंग है क्योंकि हमने चुना है सैम बिलिंग्स को। इसके बारे में चर्चा करेंगे ज़रूर, लेकिन फिलहाल के लिए अगर हम बात करते हैं ऑलराउंडर्स के बारे में, यहाँ पे रहेंगे तीन खिलाड़ी रहने वाले हैं, Ravindra Jadeja, साथ ही साथ वेंकटेश अय्यर और सुनील नारायण भी। एक और खिलाड़ी रखना चाहते थे लेकिन उपलब्ध नहीं रहेंगे। तो वहीं पे गेंदबाजों में सबसे ज़्यादा खिलाड़ी रहने वाले हैं। गेंदबाजों की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर लिखेंगे आपको चार खिलाड़ी। उनमें नाम रहेगा ड्वेन ब्रावो, ड्वेन ब्रावो का, वरुण चक्रवर्ती, शिवम मावी और एडम मिल्ने का। तो जो हमारा प्लेइंग 11 या फिर यूं कहें कि फैंटेसी जो 11 रहेगा वो रहने वाला है कुछ इस तरह से। तीन वहाँ पे होंगे बल्लेबाज, एक ही होंगे वहाँ पे विकेट कीपर, तीन ही होंगे ऑलराउंडर्स और चार रहेंगे गेंदबाज। तो चलिए अब चर्चा कर लेते हैं किस तरह का इनका प्रदर्शन रहा है। तो Shreyas Iyer का तो आपको पता ही है, इसीलिए ये होने चाहिए आपके टॉप पिक बल्लेबाजों में। ऋतुराज गायकवाड़ जो कि रहे थे ऑरेंज कैप होल्डर IPL 2021 में, इनको कैसे मिस कर सकते हैं। रॉबिन उथप्पा जो कि अपना अनुभव लेके आए हैं और काफ़ी अच्छा करते हुए दिखे थे IPL 2021 में भी, तो इसीलिए वही भरोसा इनके ऊपर जताया है। अब अगर हम बात करते हैं विकेट कीपर के बारे में दोस्तों, तो जो महेंद्र सिंह धोनी हैं वो इतने अच्छे परफॉर्मेंस करते हुए नहीं दिखे हैं, ऊपर से नए खिलाड़ियों को ज़्यादा चांस देते हुए दिखते हैं, नीचे बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं काफ़ी ज़्यादा, इसीलिए उनको नहीं चुना है क्योंकि केवल कप्तानी के तौर पर हमको कोई भी नहीं मिलता है अंक। ऊपर से वो कप्तान भी अब नहीं रहे हैं, अब रहेंगे कप्तान Ravindra Jadeja, इसीलिए अब यहाँ पे हमने फ़िलहाल के लिए महेंद्र सिंह धोनी को नहीं रखा है, रखा है सैम बिलिंग्स को। वहीं पे सैम बिलिंग्स का बिग बैश लीग का जो आ, रहा था प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा था। तो वहीं पे अगर आप बात करते हैं ऑलराउंडर्स के बारे में, Ravindra Jadeja काफ़ी उभर के आए हैं। महेंद्र सिंह धोनी का भी यही कहना था कि टॉप फॉर्म में दिख रहे हैं, तो इस खिलाड़ी को कैसे हम छोड़ सकते हैं। अगर बात करते हैं वेंकटेश अय्यर के बारे में, तो इन्हीं के चलते कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि IPL 2021 के फाइनल में पहुंचे थे, उसके बाद भारत के लिए खेलते हुए प्रभावित करते हुए दिखे हैं, तो एक बार फिर से इनका नाम रहेगा। सुनील नारायण जिनके पास काफ़ी ज़्यादा अनुभव है अलग अलग फ्रेंचाइजी के लिए खेलने का, और साथ ही साथ काफ़ी ज़्यादा आपको अनुभव दिखता है इनका।
गेंदबाजी बल्लेबाजी में तो इनका नाम भी रहेगा। गेंदबाजों की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, पहला नाम फिर से एक बार अनुभवी खिलाड़ी ड्वेन ब्रावो का रहेगा, जो कि Purple कैप होल्डर भी रहे हैं और सबसे ज़्यादा विकेट भी एक सीज़न में इन्होंने चटका है हर्षल पटेल के साथ बत्तीस विकेट, तो इनको कैसे भूल सकते हैं। वरुण चक्रवर्ती जो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करते हुए भारत के लिए भी खेले थे, भले ही भारत के लिए खेलते समय इनसे प्रदर्शन ज़्यादा नहीं निकला हो, लेकिन एक बार फिर से कोलकाता नाइट राइडर्स के जर्सी में दिखेंगे और उनसे उम्मीद रहेगा फिर से बेहतर प्रदर्शन की। शिवम मावी की बात करते हैं तो ये खिलाड़ी युवा खिलाड़ी है और इस युवा खिलाड़ी ने काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया है और यहाँ तक कि वापस अपनी टीम में खींचते हुए दिखे थे कोलकाता नाइट राइडर्स, तो उस भरोसे को हमने भी बरकरार रखा है। और आखिरी जो नाम रहेंगे वो रहेंगे एडम मिल्ने, जो पहले Mumbai इंडियंस के लिए खेलते हुए दिखे थे, जिनके पास काफ़ी ज़्यादा पेस है और इस पेस का भारत में तो बिल्कुल फ़ायदा हो ही सकता है, इसीलिए इनको रखा है हमने। लेकिन अगर हम बात करते हैं दोस्तों अब विकल्प के बारे में, तो यहाँ पे आपको ये चार खिलाड़ी दिखेंगे ज़रूर। चार खिलाड़ी अगर हम बात करते हैं एम एस धोनी का नाम, क्योंकि इनको कभी भी हम छोड़ नहीं सकते, अगर भले ही हमने इनको फैंटेसी इलेवन में नहीं रखा हो, लेकिन विकल्प के तौर पे ये रहेंगे ज़रूर। एंड्रे रसल एक बड़ा नाम, लेकिन देखना रहेगा किस तरह से प्रदर्शन दिखाते हैं, क्योंकि कई बार गेंदबाजी भी नहीं करते हैं, इसीलिए इस खिलाड़ी को फिलहाल के लिए हमने नहीं चुना है, क्योंकि हमारे पास और विकल्प भी थे। पैट कमिंस और दीपक चहर उपलब्ध नहीं रहेंगे, एक जहां पे अपने national duty के चलते पैट कमिंस, तो वहीं पे दीपक चहर तो चोटिल है, आपको पता ही है। तो वहीं पे अगर हम बात करते हैं दोस्तों अब कप्तान और उपकप्तान के बारे में, तो हमारे जो उपकप्तान हैं वो रहने वाले हैं Shreyas Iyer, क्योंकि बेहतर प्रदर्शन इनका दिख रहा है लगातार और यहाँ तक कि आपके ये कप्तान भी हो सकते हैं। लेकिन हमने कप्तान को चुना है Ravindra Jadeja को, क्योंकि कप्तान रहेंगे हमारे Ravindra Jadeja, क्योंकि गेंदबाजी नहीं तो बल्लेबाजी, बल्लेबाजी नहीं तो गेंदबाजी, या फिर दोनों में ही आपको प्रदर्शन दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपका क्या मानना है कि पहले मैच में जिस तरह से हमको चेन्नई सुपर किंग्स का लगातार दिखता है दबदबा कोलकाता नाइट राइडर्स के ऊपर, कुछ ऐसा ही होगा या फिर कुछ और देखने को मिलने वाला है? क्या है आपका कहना, बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ जाने से पहले प्लीज़ वीडियो को आप कीजिएगा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा उस बेल आइकन के साथ, क्योंकि लगातार ऐसे ही बेहतरीन फैंटेसी ग्यारह नामों के साथ आएंगे और आईपीएल के हर मैच इसको लेकर भी। फिलहाल के लिए मैं गैंग्स लेता हूँ आपसे विदा। Good bye and take care.